वो आपसे क्या कहना चाहते हैं जो नहीं कह पाए? किसी का भी नाम सोचकर एक तितली चुनिए। नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे। हमारी ईश्वर से यही प्रार्थना है आप सभी के लिए कि आप बहुत खुश रहें और आपकी जितनी भी इच्छाएँ हैं वो सब पूरी हो जाएं। आप जो भी चाहते हैं वो सब आपको मिल जाए, जो पॉजिटिव हो और जो नेगेटिव है वो आपसे दूर रहे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है आज का। आपके जो पर्सन हैं वो आपसे क्या कहना चाहते हैं जो आपसे अभी तक नहीं कह पाए हैं, तो उनकी जो हिडन फीलिंग्स हैं जो वो आपके सामने नहीं बोल पाते हैं, वो आपको आज सब बताने वाले हैं इस वीडियो में। आपको बस यही करना है कि दो ऑप्शन हैं आपके सामने, उनको आपको चुन लेना है जो भी आपको ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो। दो नंबर्स हैं। सबसे पहले आपको अपनी आंखें बंद करनी है, फिर अपने ईश्वर से प्रार्थना करनी कि वो आपको सही ऑप्शन चूज़ करने में मदद करे। तो जल्दी से अपनी आंखें बंद करके ऑप्शन चुन लीजिए और हम स्टार्ट करते हैं अपने वीडियो को। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, लाइक करके, शेयर करके आप हमें भी थोड़ा सा मोटिवेट कर सकते हैं। जिस किसी ने भी चुना है ऑप्शन नंबर ट्रिपल थ्री, पहले वाले तस्वीर को जिसने भी चुना है उनके लिए टैरो कार्ड क्या मैसेज लाए हैं, आइए दोस्तों देख लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। तो सबसे स्ट्रॉन्ग साइन जो है वो है यहाँ पर earth sign, Taurus, Virgo, Capricorn, वृषभ, कन्या, मकर राशि, और वाटर साइन कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है। एरीज, लियो, सैजिटेरियस थोड़ा सा कम है और जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस भी थोड़ा सा कम है उसकी एनर्जी। अब डेट ऑफ बर्थ की बात कर लेते हैं। तो डेट ऑफ बर्थ आपकी या आपके पर्सन की हो सकती है किसी भी मंथ की तेईस तारीख, किसी भी मंथ की नौ तारीख, किसी भी महीने की बारह तारीख, किसी भी महीने की इक्कीस तारीख और सात तारीख किसी भी महीने की हो सकती है आपकी आपके पर्सन की बर्थ मंथ की बात कर लें तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो बर्थ मंथ यहाँ पर आ रहा है वो है मार्च, दिसंबर, जनवरी और जुलाई। ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। नाम के इनिशियल की बात करें तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो यहाँ पर आ रहा है वो है पी, डी, आर और एल। ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। ये आपके आपके पर्सन के नाम के इनिशियल या फर्स्ट लेटर हो सकते हैं। फ्रेंड्स, टैरो कार्ड बता रहे हैं कि बहुत सारे लोग की जो एनर्जी है यहाँ पर वो कुछ इस तरह की है कि उनका एक अच्छा रिश्ता है उनके पर्सन के साथ, नया नहीं है, पुराना रिश्ता है। और उनके रिश्ते में थोड़ा नोक-झोंक, थोड़ा लड़ाई झगड़ा, थोड़ा प्यार मोहब्बत सब चलता रहता है। और अभी थोड़े से प्रॉब्लम लग रहे हैं लास्ट सिक्स मंथ से। जिन लोगों को लास्ट सिक्स मंथ से ऐसा लग रहा है कि अब प्रॉब्लम थोड़ा सा बढ़ रहे हैं, वो लोग यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। एक और कंडीशन यहाँ पर दिख रही है कि वो कुछ लोग हैं जो मैरिड हैं और अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए यहाँ पर देख रहे हैं रीडिंग। तो वो जानना चाहते हैं कि कई बार ऐसा होता है साथ रहने के बाद भी हमें नहीं पता, समझ में नहीं आता है कि पर्सन क्या चाहता है, क्योंकि वो खुलकर नहीं बताते हैं। तो आपके जो पर्सन हैं वो मेल हैं, फीमेल हैं, जो भी हैं, लेकिन वो अपनी फीलिंग्स आपके सामने नहीं बताते। आपको ऐसा लगता है कि वो छुपाते हैं चीज़ें आपसे। तो बहुत सारे लोगों की एनर्जी ऐसे ही आ रही है, या तो वो हस्बैंड वाइफ हैं या तो फिर उन, वो रिलेशन में हैं। तो उनको ये समझ नहीं आ रहा है कि ऐसी क्या बातें हैं जो वो आपके साथ शेयर नहीं करते हैं, वो क्या छुपाते हैं आपसे, या तो फिर वो क्या नहीं बोल पाते हैं आपसे। तो आपको बता दें यहाँ पर कि आपके जो पर्सन हैं वो हस्बैंड या वाइफ हो सकते हैं। तो आप लोग जो उनसे बहुत ज़्यादा बोलते हैं कि अभी डिसीज़न लो, अभी डिसीज़न लो, हो सकता है कि आपकी फैमिली में बहुत सारे इशू होते हैं, उनकी फैमिली के मेंबर जो हैं वो नहीं चाहते कि आप लोग खुश रहें और कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट करते रहते हैं। होता है ना फैमिली में कुछ लोग होते हैं जो जलते हैं खुशियाँ देखकर, हमारी खुशियाँ उनसे बर्दाश्त नहीं होती हैं और वो जलते हैं बहुत ज़्यादा। तो क्या होता है कि वो कुछ ऐसे क्रिएट करते रहते हैं प्रॉब्लम, छोटी छोटी प्रॉब्लम डेली लाइफ में, लेकिन वो छोटी छोटी प्रॉब्लम भी जब इकट्ठी होती हैं तो हमारी लाइफ को डिस्टर्ब करती रहती हैं। और और तब आप प्रेशर बनाते हैं कि अपने पर्सन पर कि वो कहीं और चल के रहें, वो कुछ डिसीज़न लें और अपने फ्यूचर के लिए कुछ प्लानिंग करें। वो फैमिली से अलग जाके रहना चाहते हैं। बहुत सारे लोग हैं जो अपनी फैमिली से अलग जाके रहना चाहते हैं अपने हस्बैंड या वाइफ के साथ, लेकिन अभी वो आपके जो पर्सन है वो बता ही नहीं रहे हैं, अपना डिसीज़न नहीं बता रहे हैं कि वो क्या करने वाले हैं। वो अलग जाके रहेंगे या नहीं रहेंगे, या वो आपके सपोर्ट में कभी खड़े होंगे, आपकी बात कभी मानेंगे या नहीं मानेंगे। तो बहुत सारे लोगों की ऐसी एनर्जी यहाँ पर आ रही है। तो बता दें आपको कि उनकी जो फैमिली है वो उसको नहीं छोड़ पा रहे हैं। उनके दिल में बहुत प्यार है, बहुत रिस्पेक्ट करते हैं वो अपने पेरेंट्स की, अपने फैमिली मेम्बर, उनके भाई बहन जो भी हैं, और वो उन्हें छोड़ कर जाने के मूड में तो नहीं है दोस्तों। और ऐसा भी नहीं है कि वो आपको छोड़ना चाहते, वो आपको भी नहीं छोड़ना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि कुछ ना कुछ सेटलमेंट हो जाए। और जो लोग ऐसे हैं कि जो प्यार में हैं और रिलेशन में हैं और देख रहे हैं अपने पर्सन के बारे में कि उनके मन में क्या है, तो आपको बता दें कि आपके जो पर्सन हैं आपके साथ नया रिश्ता नहीं है उनका, रिश्ता पुराना है और अभी आप लोगों को ऐसा लगने लगा है कि कुछ तो भी प्रॉब्लम हमारे रिश्ते के बीच में आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं अब आप लोग ऐसा चाहते हैं कि इस रिश्ते को एक नाम दिया जाए, आप शादी करना चाहते हैं, हो सकता है आप चाहते हैं कि कमिटमेंट दें या वो चाहते हैं कमिटमेंट दें। कोई भी एक चाहता है कि शादी करके अब सेटल होना चाहिए, अब लाइफ में अब फैमिली बनानी चाहिए, अब हमें अपने फ्यूचर के लिए प्लानिंग करनी चाहिए। तो इस तरह से आपके जो पर्सन हैं या आप हैं, दोनों के मन में, किसी के भी मन में हो सकता है जो चाहते हैं कि अब कोई डिसीजन लिया जाए, अब इस रिश्ते को नाम दिया जाए। हो सकता है आपने सोचा है ऐसा कि अब शादी की जाए, और दूसरा जो है वो दूसरा ये सोचता है कि नहीं, अभी पहले कैरियर पर फोकस करना है या अभी दूसरी जिम्मेदारियां हैं हमें उन पर फोकस करना है, तो अभी वो शादी के मूड में नहीं है, या आप नहीं हैं या आपके पर्सन नहीं। अब ये आप कमेंट करके बताना कि क्या कंडीशन है, क्योंकि दोनों के ही ऐसी एनर्जी आ रही कि कोई एक तो चाहता है कमिटमेंट हो, शादी हो, और दूसरा चाहता है नहीं अभी थोड़ा वक्त देना चाहिए, अभी हमारे कैरियर को बनाने का टाइम है, अभी सेल्फ ग्रोथ का टाइम है। तो बस यही है कि आपके और आपके पर्सन के बीच सिर्फ इसी बात को लेकर लड़ाई झगड़ा होता रहता है, अनबन होती रहती है, कुछ गलतफहमियां हो जाती हैं कभी, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा आप लोग एक दूसरे को छोड़ने के लिए भी सोचो। आप दोनों नहीं सोचते हैं ऐसा कुछ भी, आप दोनों एक दूसरे को बहुत पसंद करते हैं, बहुत चाहते हैं और ऐसा कुछ भी नहीं करना चाहते। तो आपके पर्सन जो हैं, हो सकता है कि उनको थोड़ा वक्त चाहिए है या आपको, आप दोनों को बस एक दूसरे को समझना है, बात करना है और बीच का रास्ता आप लोगों को निकालना है जो भी पॉसिबल है। इस तरह से आपके रिश्ते में फिर से एक वही खूबसूरत बातचीत होना शुरू हो जाएगी, बहुत अच्छा क्वालिटी टाइम होगा, सब कुछ अच्छा होगा, क्योंकि आप दोनों का रिश्ता बहुत अच्छा है, बहुत स्ट्रॉन्ग है और बहुत अंडरस्टैंडिंग भी है आपके बीच में। बस अभी बस जो टाइम चल रहा है उसे थोड़ा सा निकलने दीजिए, क्योंकि हो सकता है कि पहले दूसरे काम ज़्यादा ज़रूरी हैं, अपनी जॉब ज़्यादा ज़रूरी, कैरियर पर ध्यान देना ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों ये वक्त अगर निकल गया तो फिर लौट कर नहीं आता है। सारी चीज़ें सही समय पर अच्छी लगती हैं और ऐसा भी नहीं है कि शादी ज़रूरी नहीं है, शादी भी ज़रूरी है, जब उसका समय आएगा तो वो भी होगी, और जब तक शादी नहीं हो रही है तब तक भी आप उनको समझ सकते हैं, वो आपको समझें, और आप लोग जो चाहते हैं दोनों मिलजुल कर अगर बात करेंगे तो आपको रास्ता ज़रूर मिलेगा। थोड़ी समझदारी आपको भी दिखानी होगी, थोड़ा सा उनको भी आगे बढ़ना होगा। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।
अब जिस किसी ने भी चुना है ऑप्शन सेकंड वाला ट्रिपल नाइन नंबर के लिए, उनके लिए टैरो कार्ड क्या मैसेज लाए हैं आइए देख लेते हैं दोस्तों। जिसने भी ब्लू कलर के बटरफ्लाई को चुना है उनके पर्सन उनके बारे में क्या सोचते हैं आपको बहुत जल्द पता चल जाएगा। सबसे पहले बात कर लेते हैं साइन और एलिमेंट की। तो सबसे स्ट्रॉन्ग जो साइन है वो है वाटर साइन, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि, पाइसेस, कैंसर, स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर। एरिस, लियो, सजिटेरियस में सिंह, धनु राशि, जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, इन सब की भी एनर्जी यहाँ पर है, वो सब भी देख सकते हैं। डेट ऑफ बर्थ की बात कर लें सबसे पहले तो डेट ऑफ बर्थ हो सकती है आपकी, आपके पर्सन की किसी भी मंथ की उनतीस तारीख, किसी भी मंथ की चौदह तारीख, किसी भी मंथ की पच्चीस तारीख, किसी भी मंथ की नौ तारीख, सोलह तारीख और ग्यारह तारीख हो सकती है। अब बर्थ मंथ बता देते हैं आपके, आपके पर्सन का बर्थ मंथ हो सकता है अगस्त, नवंबर, अप्रैल, मार्च और अक्टूबर। ये आपके, आपके पर्सन का बर्थ मंथ हो सकता है। इनिशियल की बात कर लें तो इनिशियल में आपके, आपके पर्सन के नाम का फर्स्ट लेटर हो सकता है C, B, R, T, K, M. Friends, अभी देख लेते हैं यहाँ कंडीशन क्या है। तो सबसे पहले जो कंडीशन है, ऐसे लोग हैं यहाँ पर 80% लोग ऐसे हैं जिनकी एनर्जी आ रही है कि वो अपने एक्स के लिए देख रहे हैं, वो अपने एक्स के लिए देख रहे हैं, या तो फिर आ, उनके पर्सन से उनकी बात होना बंद हो गई है थोड़े समय पहले और अब वो फिर से उन्हीं के लिए देख रहे हैं कि उनके मन में क्या है, वो कौन सी बातें ऐसी थी जो आपके साथ शेयर नहीं करते, छुपाते थे। तो बताएं आपको कि आपके जो एक्स हैं या तो फिर आपके जो पार्टनर हैं वो आपसे सारी बातें नहीं कह पाते हैं। वो बहुत सारी बातें अपनी फैमिली से रिलेटेड, अपने पर्सनल, अपने कैरियर से रिलेटेड या तो फिर अपने पास्ट लाइफ से रिलेटेड अपनी बातें आपसे शेयर नहीं कर पाते, वो अपनी फीलिंग नहीं शेयर कर पाते। उनके मन में बहुत आता है। देखिए, बहुत साफ दिल के इंसान हैं और बहुत उनकी इंटेंशन गलत नहीं होता है, उनकी सोच गलत नहीं होती है, लेकिन वो आपसे नहीं कह पाते हैं कि वो आपको कितना चाहते हैं, या तो फिर उनकी पास्ट लाइफ के जो उनके एक्सपीरियंस हैं वो आपके साथ शेयर नहीं कर सकते। हो सकता है कि पास्ट में उनकी कुछ अफेयर रहा हो किसी के साथ, या वो रिलेशन में हो किसी के साथ, और अब वो सोचते हैं, डरते हैं कि अगर आपसे कहेंगे तो आपको बुरा ना लगे, आप उन पर शक करना शुरू ना कर दो, तो वो बता नहीं पाते हैं आपसे। और आपको एक बात बता दें कि आपके जो पर्सन हैं, अब उनके दिल में आप ही के लिए फीलिंग है और किसी के लिए भी नहीं। लेकिन लेकिन वो अपनी फीलिंग एक्सप्रेस नहीं कर पाते। दो तरह के इंसान होते हैं दोस्तों, या तो फिर वो बहुत ज़्यादा दिखावा करते हैं, आपका बर्थडे है, बहुत बड़े बड़े गिफ्ट लाएंगे, बहुत इम्प्रेस करने की कोशिश करेंगे। दूसरे वो लोग होते हैं जो बहुत सिंपल होते हैं, बहुत कहना चाहिए कि बहुत सिंपल लिविंग रहती है, उन्हें कोई दिखावा पसंद नहीं होता, उनके दिल में बहुत प्रेम है आपके लिए, लेकिन वो कभी दिखा नहीं पा रहे। इस तरह के भी लोग होते हैं। तो आपके पर्सन जो है वो इसी तरह के हैं, वो आपको नहीं बता पाते कि उनके दिल में कितना प्यार है आपके लिए, क्या फीलिंग है आपके लिए, वो क्या कुछ सपने देखते हैं, क्या सोचते हैं, वो कुछ भी आपके साथ डिस्कस उतनी बातें नहीं कर पाते हैं। जब भी आप उनके सामने आते हो तो वो बस सब कुछ भूल कर आप ही को देखते रहते हैं, ऐसा है। और जो लोग अपने एक्स के लिए देख रहे हैं तो एक्स उनके क्या चाहते थे, क्या सोचते थे, उनकी फीलिंग क्या होती थी, तो देखिए वो बहुत ज़्यादा आपके लिए सीरियस नहीं थे और इसीलिए आप दोनों का रिश्ता लंबा नहीं चल पाया। हो सकता है कि वो कहीं और बिज़ी हुआ करते थे, वो अपनी फैमिली के लिए, वो अपने कैरियर के लिए बिज़ी थे और इसलिए आप दोनों का रिश्ता इतना नहीं चल पाया और आप दोनों थोड़ा अलग हो गए हैं। अभी डिस्टेंस दिख रहा है, हो सकता है आप सोशल मीडिया पर मिले हों कभी और अच्छी दोस्ती हो गई हो और फिर आप दोनों ने बात करना बंद कर दिया, मैसेज करना बंद कर दिया एक दूसरे को। अब बात कर लेते हैं वो लोग जो अभी अपने पर्सन के साथ एक नए रिश्ते की शुरुआत की है जिन लोगों ने, और अब वो जानना चाहते हैं कि एक नई शुरुआत हो रही है तो उनके मन में क्या है, क्योंकि बहुत ज़्यादा एक दूसरे को नहीं जान पाए हैं। हो सकता है कि शादी सेट हुई है आप दोनों की आपकी फैमिली की तरफ से और आप जानना चाहते हैं कि उनके मन में क्या रहता है, उनकी क्या फीलिंग रहती हैं, या तो फिर आप किसी से मिले हैं अभी हाल फिलहाल बहुत टाइम नहीं हुआ है और आप जानना चाहते हैं उनकी फीलिंग क्या है, वो ऐसी कौन सी बातें हैं जो आपके साथ शेयर नहीं कर पाते। देखिए दोस्तों, नई नई शुरुआत जब होती तो सब बहुत अच्छा होता है, लेकिन एक सबसे बड़ी बात ये होती है कि एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं हो पाता उतना, तो अपनी सारी पर्सनल बातें बहुत जल्दी लोग शेयर नहीं कर पाते हैं, चाहे आप कुछ भी सोचें या तो फिर वो कुछ भी सोचें, ना ही आप इतनी जल्दी शेयर कर सकते हैं और ना ही वो। अपनी फीलिंग्स शेयर करने में किसी को थोड़ा वक्त लगता है। जब उन्हें भरोसा हो जाएगा, जब आपको भरोसा हो जाएगा उन पर और जब उनको भरोसा हो जाएगा आप पर, तभी वो अपनी बात आपसे कह पाएंगे।
तो आपको भी समझना होगा कि किसी भी नए रिश्ते की जब शुरुआत होती है तो थोड़ा सा वक्त देना चाहिए और एक दूसरे को समझना चाहिए सबसे पहले कि उसकी फीलिंग्स, उसके इंटरेस्ट क्या है। धीरे धीरे ही आपको भी समझ में आएगा। और जब आपका आ, कहते हैं इंट्यूशन स्ट्रॉन्ग है, जब आप किसी का चेहरा पढ़ लेते हैं, समझने लगते हैं, उसकी आंखों से आपको फीलिंग समझ में आने लग जाती हैं, इतनी भी अंडरस्टैंडिंग होती है, तो वो सब धीरे धीरे होता है, थोड़ा वक्त लगता है। हो सकता है कि आप ऐसा सोच रहे हैं कि जल्दी जल्दी सारी बातें हो जाएं, आपको बहुत कुछ पता चल जाए उनके बारे में, तो थोड़ा सा वक्त लगता है दोस्तों। थोड़ा वक्त देना होगा आपको भी और उनको भी थोड़ा वक्त देना होगा। जो दोनों ही जब बार बार मिलेंगे, मुलाकात करेंगे, तभी एक दूसरे के बारे में समझ पाएंगे। लेकिन आपके जो पर्सन है, जो न्यू बिगनिंग वाले लोग हैं, बता दें कि उनके जो पर्सन है बहुत आ, कहना चाहिए अट्रैक्शन फील करते हैं और दिल से जुड़ना, उनको ऐसा लग रहा है कि ये रिश्ता जो है वो दिल से जुड़ा हुआ है, उसमें दिखावा नहीं है। तो आपके जो पर्सन है बस यही कहना चाहते हैं कि बहुत सारा प्यार है मेरे दिल में तुम्हारे लिए, मैं कैसे तुम्हें बताऊं, मैं कैसे तुम्हें इतना दिखाऊं वो सब कुछ, क्योंकि मैं बहुत जल्दी सब कुछ नहीं करना चाहता, थोड़ा वक्त देना चाहता हूँ, चाहती हूँ। ऐसा ना हो कि तुम्हें भरोसा ही ना हो, तुम्हें ऐसा लगे कि मैं भी दूसरों की तरह हूँ, तो मैं दूसरों की तरह नहीं, मैं तुम्हारे लिए इस दुनिया में जितने भी लोग हैं उनके लिए अलग हूँ और तुम्हारे लिए बिल्कुल अलग हूँ। मेरी जो फीलिंग है वो तुम्हारे लिए बिल्कुल अलग रहेंगी और हमेशा ही मेरी लाइफ में खुशियाँ बिखेरने का काम आप कर रहे हो और मैं चाहता हूँ, चाहती हूँ कि ये रिश्ता बहुत ही खूबसूरत हो। हम दोनों ही इस रिश्ते को बहुत खूबसूरत बनाएंगे। और ऐसा लग रहा है कि जैसे एंजल, यूनिवर्स सब आपके रिश्ते को ब्लेसिंग दे रहे हैं, बहुत सारी खुशियाँ। आपको ऐसा लगता है ना जब बहुत अच्छा कोई मिले, जब कोई हमारा सोलमेट हमसे मिलता है तो ऐसा लगता है कि जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आ रही हैं, सारे काम बनते हुए दिखते हैं और चारों तरफ मन में इतनी खुशी रहती है अंदर ही अंदर। तो बहुत सारे लोग यही फील कर रहे हैं, बहुत हैप्पी फील होता है जब कोई कोई बात नहीं है फिर भी मन में ही मुस्कुरा रहे हैं और उनकी बातें याद कर रहे हैं। तो यही है आपके पर्सन के मन में कि बहुत सारा प्यार है आपके लिए, बहुत सारी फीलिंग्स अच्छी अच्छी वाली हैं, रोमांटिक फीलिंग है, लेकिन वो थोड़ा वक्त चाहते हैं। और आप भी इसीलिए टैरो कार्ड देख रहे हैं, ये रीडिंग देख रहे हैं कि आप भी जानना चाहते हैं कि वो क्या सोचते हैं, क्योंकि आपके दिल में भी बहुत सारे अच्छी अच्छी प्यारी प्यारी फीलिंग्स है उनके लिए। आप भी उनसे नहीं बोल पा रहे, वो भी आपसे नहीं बोल पा रहे। बहुत जल्द वो समय भी आएगा दोस्तों जिसका आपको इंतज़ार है। बहुत अच्छा रहने वाला है आपका ये रिश्ता। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपके पर्सन क्या चाहते हैं। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अपने पर्सन का नाम बताएं, अपनी फीलिंग्स हमारे साथ शेयर करें, हमें बहुत अच्छा लगता है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। फ्रेंड्स, कमेंट बॉक्स में अपने ईश्वर के लिए, अपने ईष्ट के लिए ज़रूर ग्रेटिट्यूड सेंड कर दें। उनके लिए थैंक्स टू यूनिवर्स लिखें, जिसे भी आप मानते हैं। जय माता दी, जय श्री कृष्णा लिखें, जिसको भी आप मानते हैं, क्योंकि उनके लिए अगर हम ग्रेटिट्यूड सेंड करते हैं तो हमें बहुत सारी ब्लेसिंग मिलती हैं। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें और उनका ख्याल रखें जिनसे आप प्यार करते हैं। जय माता दी, जय श्री कृष्णा।